हेलो तो स्वागत है आप सबका Fantasy4Life के यूट्यूब चैनल में। करने वाले अपना जो आज का मैच है किस किस के बीच में, एक तरफ है भाई यहाँ से जो रहने वाली इंडियन कैपिटल्स, जो पहला मैच बड़े बुरे तरीके से हार गए थे, या बोल सकते हैं अनफॉर्चुनेटली हार गए थे एक पारी की वजह से। दूसरी तरफ है यहाँ से अपनी सदर्न सुपरस्टार्स, ठीक है, जो कि अपना पिछला मैच हार कर आए हैं। आप क्या कुछ इनकी जो है सारी चीज़ें रहती है भाई, क्या प्लेयर्स रहेंगे, क्या कौन से प्लेयर्स अच्छे रहते हैं, जैसा मैंने आपको लाइक पहले भी मैचेस में बताया था, ठीक है, जब पहला मैच कवर किया था इनका, कि यहाँ पर स्टैट्स नहीं, यहाँ पर ये नॉलेज ज़्यादा वर्क करती है कि प्लेयर कैसा है और क्या करता है, ठीक है। यहाँ पर तो सबसे ज़्यादा वही मैटर करेगा, क्योंकि स्ट्रेटेजी नहीं, टीम खुद ही नहीं लगाती यार स्ट्रेटेजी तो, ठीक है। तो प्लेयर कैसा है और क्या भाई अच्छी हिटिंग करता है नहीं करता, रन बना सकता नहीं बना सकता, सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस। तो वीडियो को आखिर तक देखते रहना और साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आप नहीं किया हुआ है वो भी जल्दी से कर लो यार। देख रहा हूँ मैं आजकल तुम सब्सक्राइब नहीं करते हो, वीडियो पूरी देख लेते हो, फ़ायदा भी उठा लेते हो, तो जल्दी सब्सक्राइब करो और साथ साथ शेयर कर देना जो भी जिसके साथ में भी आप, या जो भी आपके ग्रुप फ्रेंड्स फैमिली जिसमें फैंटेसी खेलते हो उनके साथ में शेयर कर सकते हो। बाकी चलते मैच में आगे, बट उससे पहले एक और चीज़ की Telegram Channel है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साथ साथ फर्स्ट कमेंट में भी है, जाके जल्दी से ज्वाइन कर लेना उसको भी। बाकी देखो बात करें मैच की, India capital versus southern superstars के बीच में रहने वाला है। सिक्स थर्टी है शाम को रहती है डेडलाइन, और राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम देहरादून में ये मैच खेला जाएगा, ठीक है। रांची में हो चुका पूरा, बस इतने ही मैच थे, अब मैचेस हो रहे हैं देहरादून में। अब अगर मैं इस ग्राउंड की बात करूँ ना, तो भाई यहाँ पर छः मैचेस हुए जिसमें चार तो जीते बैटिंग फर्स्ट ने, दो जीते बैटिंग सेकंड ने, बट यहाँ पर कभी भी कोई भी ऐसी लीग का मैच नहीं खेला गया। यहाँ पर अभी तक जितने भी मैचेस हुए हैं ना, ये जो छः मैचेस आप टी ट्वेंटी के देख रहे हो, ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स के हैं, क्योंकि पहले यहाँ पर अफगानिस्तान खेलती थी, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो मैच है वो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स के छः हुए हैं, चार बैटिंग फर्स्ट, दो बैटिंग सेकंड ने जीते हैं। एवरेज स्कोर वन सेवेंटी एट है, अच्छा खासा टोटल यहाँ पर बनता है। और अभी तो लेजेंड्स लीग के लिए तो वैसे ही जो पिच है वो कहीं ना कहीं वो बैटिंग पिच रहती है। स्पिन तो एक जो नेचुरल स्पिन होती है ना बॉलर्स की, बस वही मिल रही है, बाकी पिच से कोई ज़्यादा मदद नहीं है ना बॉलर्स को ना यहाँ पर स्पिनर्स को। एक अच्छा बैटिंग ट्रैक ये रहता है लेजेंड्स लीग का। ये एक ये बोल सकते हो कि सभी मैचेस में आपको यही चीज़ देखने को मिलेगी, सिर्फ इसमें नहीं सब मैचेस में कि एक बैटिंग ट्रैक बनता है तभी इतने बड़े बड़े स्कोर बन रहे हैं, देख रहे हो तुम, बैटर्स आउट नहीं होके दे रहे हैं। बाकी ये तो है देखो सारी चीज़ें अपनी जो पिच के हिसाब से रहती है। बाकी मैं बोल रहा हूँ पिच को बहुत ज़्यादा सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं है, बस फ्लैट पिच के हिसाब से टीम देखो। देखो अब जो मैं बोलता हूँ कि प्लेयर्स के बारे में जानना ज़्यादा ज़रूरी है, प्लेयर्स क्या बोलते हैं आ, इनके स्टैट्स और ये सब चीज़ों के बारे में। रिसेंट फॉर्म, क्योंकि वह बड़े पुराने प्लेयर्स हैं, रिसेंट फॉर्म में इनका फिर ज़्यादा पुराने हैं। कुछ ऐसे हैं जो अभी रिसेंट में खेलते थे और फिर अभी रिटायर हुए तो लेजेंड्स लीग में आ गए। बट हाँ बहुत सारे ऐसे हैं इसमें खिलाड़ी, जैसे कि तुम एक क्या बोलते हैं दूसरी टीम में केविन पीटरसन है, आप उन्हीं को कंसिडर कर लो, भाई इतना पुराना खिलाड़ी है, बहुत पहले खेलना छोड़ चुका है, आता है सिर्फ ऐसे मैचेस के लिए, तो उसके रिसेंट फॉर्म का क्या क्या करोगे आप, है ना। तो इसी वजह से देखो उपुल थरंगा यहाँ से ओवरऑल इसके मैं मैचेस और आपको स्ट्राइक रेट बता देता हूँ। स्ट्राइक रेट से आपको ये अंदाज़ा लग जाएगा कि ये भाई अच्छी हिटिंग करता है नहीं करता है, ठीक है, क्योंकि स्ट्राइक रेट से यार पता चल जाता है, जब पता चलता है 150 प्लस का स्ट्राइक रेट है इसका इतने रन बनाने में, तो हाँ भाई अच्छी खासी हार्ड हिटिंग करता है बंदा, एकदम वो हिट और मिस टाइप वाला बन जाता है। अगर हाँ थोड़ा कम है स्ट्राइक रेट, थोड़ा संभल कर खेलता है उस तरीके से। और मैंने फ्रेंचाइजी क्रिकेट का ये लिखा है पूरा का पूरा, इंटरनेशनल का नहीं लिखा, क्योंकि इंटरनेशनल में आपका रोल बदल जाता है, रन बनाने का थोड़ा तरीका बदल जाता है वहाँ पर। वो बोलते रहेंगे 26 मैच में 407 रन, 123 का स्ट्राइक रेट, वैसे भी स्लो ही खेलता है, कोई मैं इसको वैसे भी नहीं बोलने वाला था। और इंपैक्ट प्लेयर में जैसी राइडर रहेगा सदर्न स्टार्स की तरफ से। देखो अगर पहले बैटिंग करता है तो सीधा प्लेइंग इलेवन में आ जाएगा, बट अगर टीम पहले बॉलिंग करती है तो आपको शायद as an impact player Jesse Ryder यहाँ से आता हुआ दिखे। ओपन करता है, left hand bat right arm medium है, बाईस मैच में फोर फिफ्टी सेवन रन इसके हैं और एक सौ सत्ताईस का स्ट्राइक रेट है, दो विकेट भी निकाल रखे हैं बॉलिंग करते हुए, बॉलिंग के ज़्यादा चांसेस नहीं है, सिर्फ एज अ बैटिंग ही आप कंसिडर करना, ठीक है, क्योंकि इंपैक्ट प्लेयर आया था तो बॉलिंग का तो कुछ रोल यहाँ से बनता नहीं है। बाकी दिलशान मुनावीरा को इन्होंने पिछले मैच में ऐड किया और ज़बरदस्त प्लेयर है, ठीक है, बहुत बढ़िया हिटिंग करता है, एकदम क्लीन हिटिंग, मज़े आ जाएंगे जब रन मारने जाएगा। और 120 मैच में 2500 से ऊपर रन है, स्ट्राइक रेट थोड़ा सा कम है, बट ये मैं बोलूँगा ये वाला स्ट्राइक रेट प्लेयर को जस्टिफाई नहीं कर रहा, ये बढ़िया हिटिंग कर लेता है जब मूड में हो ना बंदा, वैसे स्लो भी खेलता है बट जब मूड में हो तो फिर तुम समझो कि बोलना स्टेडियम के बाहर ही दिखाता है। और बाकी बॉलिंग भी करता है, एक बॉलिंग ऑप्शन भी है पूरे टीम के पास, जैसे पिछले मैच में पूरे ओवर कराए थे तो 56 विकेट इसने यहाँ से भी निकाल रखे, तो एज एन ऑलराउंडर आपके पास में आ जाता है पूरा, तो सीवीसी ऑप्शन भी है। उसके अलावा यहाँ से श्रीवत्स गोस्वामी है, लेफ्ट हैंड बैटर, 101 मैच में 2400 रन है, स्ट्राइक रेट 115 का, थोड़ा संभल कर खेलने वाला बैटर है, चार नंबर पर आता है, यहाँ भी आपको चार पाँच पर ही आता हुआ दिखेगा। उसके बाद में यहाँ से रोज टेलर है, रोज टेलर भाई कप्तान है, बैटिंग ऑर्डर थोड़ा ऊपर भी कर सकता है अगर चाहे तो अपना। 102 मैच में 1900 रन है, 122 का स्ट्राइक रेट है, पर अच्छे शॉट्स खेल सकता है टाइम आने पर, एक सेफ बैटर पिक अपने पास में बनता है। और गोस्वामी आप जेल में ट्राई कर सकते हो क्योंकि बैटिंग में ऊपर आ रहा है तो गोस्वामी शायद आपको उतने रन्स देखने को मिल जाए, ठीक है। स्मॉल लीग में तो उतना अच्छा नहीं है बट जीएल में ज़रूर आप ट्राई कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ से मैकार्थी है, चौबीस मैच में थ्री सिक्सटी थ्री रन है, एक सौ सोलह का स्ट्राइक रेट है। पिछले मैच में कुछ ज़्यादा खास बैटिंग करता हुआ दिखा नहीं था, जल्दी आउट भी हो गया था। और उसके बाद में यहाँ से मानविंदर बिस्ला है। अब बिस्ला नॉर्मली तो ओपन करता है बट यहाँ पर बहुत नीचे ही बैटिंग ऑर्डर में भेजा है। और पिछले मैच में एक दो अगर मैं बाउंड्रीज की बात करूँ तो वो ठीक थी, वरना तो कुछ ज़्यादा खास बिस्ला की तरफ से देखने को मिला नहीं, ठीक है। बिस्ला अगर ओपन करे तो ग्रैंड लीग का भी सीवीसी, स्मॉल लीग में भी थोड़ा रिस्क लेने का, बट इतनी नीचे बैटिंग तो मैं बिल्कुल कंसिडर में ज़्यादा नहीं करने वाला हूँ। बाकी स्ट्राइक रेट भी ऐसा ही है कुछ एक सौ दस का, थोड़ा संभल कर खेलने वाला बैटर है, उतनी जल्दी अटैक करने नहीं जाता है। अ, उसके बाद में यहाँ से राजेश बिश्नोई है, 56 मैच में 1016 रन है, 137 का स्ट्राइक रेट, एक लास्ट में आके अच्छी खासी हिटिंग करने वाला। हालांकि पिछले मैच में इनकी तरफ से चला कोई नहीं, मुनावीरा और यहाँ से एक और बैटर था इसके अलावा। और उसके बाद में यहाँ से पवन नेगी है, यकीन करोगे पवन नेगी एक बार ना आईपीएल के हाईएस्ट प्राइस पर गया था एक सीजन में, मेरे को प्राइस याद नहीं है बट हाँ बहुत अच्छे खासे पैसे निकाल कर ले गया था, जो अब बिल्कुल किसी को भी उम्मीद नहीं, और उससे अगले ही सीजन या उससे अगले सीजन में अनसोल्ड भी चला गया था। पता नहीं क्या सोच करो तुम, पता है किसने खर्च किए थे? आरसीबी ने पैसे खर्च किए थे इसके ऊपर।
104 मैच में 95 विकेट इसने निकाल रखे हैं, 19 का स्ट्राइक रेट है। बॉलर ठीक है, पिछले मैच में बहुत मार पड़ी भाई क्योंकि पिच पर उतनी ज़्यादा स्पिन है नहीं, और ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स डालता है, स्पिन नहीं तेज डालता है थोड़ी सी, ठीक है। तो उस हिसाब से यहाँ से पवन नेगी को कोई ज़्यादा स्पिन वगैरह की तो उम्मीद मैं कर नहीं रहा हूँ, बस विकेट मिल जाए थोड़ा मारने के चक्कर में तो भाई हाँ वो वो हो सकता है। तो जीएल वगैरह की टीम में आप ट्राई कर सकते हो। इवन अगर स्मॉल लीग में जाना चाहो तो जा सकते हो, क्योंकि Pawan Negi as an allrounder है, थोड़ा बॉलिंग ऑलराउंडर समझ लो कि थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेता है। और उसके बाद में यहाँ से हामिद हसन है, उनतीस मैच में इकतीस विकेट, लास्ट मैच में चार विकेट निकाले, एक तो किस्मत से मिल गया था गलत डिसीजन की वजह से, बाकी भाई ने तीन विकेट अच्छे खासे निकाले थे भाई, बिल्कुल ले सकते हो आज के लिए भी, ठीक बॉलिंग रही थी। और उसकी तरफ उसके बाद आप आपको देखने को मिल जाता है सुरंगा लकमल, जो बढ़िया पेस के साथ में बॉलिंग कर रहा था, बॉलिंग अच्छी की, विकेट इनको बिल्कुल लास्ट में जाके मिले थे ग्यारह मैच में, और यहाँ से आठ विकेट इनके हैं। टी ट्वेंटीज़ की बात कर रहा हूँ क्योंकि बहुत ही कम खेला है, ओडीआई और बाकी सब फॉर्मेट ज़्यादा खेला है क्योंकि ये छब्बीस का स्ट्राइक रेट, बट ज़्यादा ध्यान मत देना, पिछले मैच में बॉलिंग अच्छी रही थी, विकेट थोड़े लास्ट में जाके मिले, बट ओवरऑल जो है वो बॉलिंग तो सही थी। तो यह है सदर्न सुपरस्टार्स की तरफ से प्लेइंग इलेवन, ठीक है। अब शुरुआत में पता है, शुरुआत में यहाँ से हामिद हसन, लकमल यही आपको डालते हुए दिखेंगे, तो टेंशन नहीं। बाकी इनकी तरफ से बॉलिंग में आपको मुनावीरा देखने को मिल जाएगा, आपको यहाँ से नेगी देखने को मिल जाएगा, हसन देखने को मिल जाएगा, लकमल देखने को मिल जाएगा, और एक और जो बॉलर आप मिस कर रहे हो, जो इनका पांचवा बॉलर है अब्दुल रजाक, वो आपको अगर भाई टीम पहले बैटिंग करती है तो फिर उस केस में तो Abdul Razzaq as a impact player आएगा, बट अगर टीम पहले बॉलिंग करती है तो ये सीधा आपको प्लेइंग इलेवन में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। लास्ट मैच में बॉलिंग जो वो थोड़ी सी टाइट रही थी, मतलब रन इतने ज़्यादा नहीं देता है Abdul Razzaq, left arm orthodox, बड़े बाद बड़ी जल्दी जल्दी से अपना ओवर डाल देते हैं। और चौंतीस मैच में चवालीस विकेट है वैसे तो इसके, स्ट्राइक रेट भी आप देखोगे बहुत बढ़िया 16.59 का। हालांकि सेम लकमल की तरह रजाक को भी जो इसके विकेट्स है ना वो आखिरी ओवर में जाके मिले थे, ठीक है, आखिरी ओवर में, और जहाँ तक मेरे को पता है लास्ट की दो या तीन बॉल में दो विकेट इसने निकाल लिए थे, तो उस तरीके की रही थी बॉलिंग। बट हाँ भाई बॉलिंग अच्छी की थी, और अगर थोड़ा बैटर संभल कर खेलता तो शायद विकेट लेस भी चले जाएँ। बाकी आज के लिए कर लेना हो तो ले सकते हो, सेफ ही है। और उसके बाद में अशोक डिंडा, लास्ट मैच में बाकी सबको मौका मिला नहीं था, जो पिछले मैच की खेलने की बात थी, ग्यारह प्लेयर वो और बारहवां ये, तो ये हो चुके हैं, बाकी सब यहाँ बेंच पर थे। विपुल शर्मा डिसेंट बैटर है और यहाँ से भाई ठीक ठाक सा बॉलर, एक सौ पाँच मैच में एटी फोर विकेट्स है, जब तक मेरे ख्याल से रज्जा के विपुल शर्मा चांस कम है खेलने के। अशोक डिंडा नौ मैच में सत्रह विकेट है, दस पॉइंट दस दशमलव पाँच एट का यहाँ से बॉलिंग स्ट्राइक रेट है, जो कि बहुत ज़्यादा बढ़िया। तुम वैसे डिंडा को बदनाम करते रहते हो, देखो तुम नौ मैच में सत्रह विकेट निकाल रहे टी ट्वेंटीज़ में। आ, उसके बाद में यहाँ से योहान बोथा है, चालीस मैच में दो सौ एक रन तो छोड़ ही दो तुम। विकेट्स की तरफ जाएं तो भाई चालीस मैच में सैंतीस विकेट है, ऑफ ब्रेक बॉलर है, पावर प्ले में आपको बॉलिंग करता हुआ दिखेगा इनकेस अगर खेलता है तो, ठीक है, उस केस में। बाकी यहाँ से कैमरन वाइट है, एक अच्छा खासा बढ़िया एकदम क्लास हिटर बॉल का, अगर टिक गया तो बढ़िया पारी खेल जाएगा। तो ग्रैंड लीग अगर खेलता है तो ग्रैंड लीग की टीम में आप सीवीसी शुरू कर सकते हो उसको। उसके बाद में आर्यन फिंच है, बताने की जरूरत नहीं है, इकतीस सौ बीस रन एक सौ तीन मैच में एक सौ बयालीस का स्ट्राइक रेट है। तुम पता है भाई अगर ओपनिंग करना है तो फिंच भाई फिर अकेला ही ऐसा है कि सौ बना जाएगा, है ना, वो भी ऐसे पिच पर तो बिल्कुल। कैमरन वाइट, एरन फिंच ऐसे बैटर है, सेम मुनावीरा के साथ में कि ऐसे बैटर है अगर टिक गए तो समझो तुम सौ तक खींच के ले जाएंगे अपनी पारी को। आ, उसके बाद में फरेज मारूफ है, इनके खेलने के चांस वैसे कम ही है, जहाँ तक मेरे को लगता है टीम के भी साथ में नहीं है। आठ मैच में सात विकेट है। उसके बाद में यहाँ से रमीज़ खान है जो कि left hand bat left arm orthodox है, चौदह मैच में छः विकेट है, एक सौ निन्यानवे इनके रन है। उसके बाद में Tanmay Srivastava left hand batter, under nineteen खिलाड़ी, अट्ठाईस मैच में छः सौ उनचास रन है, एक सौ सोलह का स्ट्राइक रेट है। अभी नहीं है, पहले होता था अंडर नाइनटीन जब था ये उन्नीस साल का, बहुत टाइम हो चुका है, India में कोई मौका मिला नहीं। बाकी उसके बाद में अमित वर्मा है, 52 मैच में 747 रन है इनके नाम, 36 विकेट है, 115 का strike rate, left hand batter, left arm break leg break bowling करता है, ठीक है, एज एन ऑलराउंडर ही समझ के चलो। आ, उसके बाद में एट लास्ट आपको यहाँ से अमीला अपोंसो देखने को मिलता है, 45 मैच में 53 विकेट्स के साथ में, स्ट्राइक रेट काफ़ी ज़्यादा सही है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। अब जो मेरे को लगता है रजाक है अगर तो चांस कम है, बट अगर ये ऐसा करते हैं क्योंकि लेजेंड्स लीग में मौका सबको मिलने वाला है भाई खेलने का, तो हो सकता है कि अगर रजाक नहीं खेलते तो उस केस में आपको विपुल शर्मा या अमीला अपोंसो देखने को मिल जाए यहाँ से। अगर दोनों में से कोई भी होता है तो पिक कर सकते हो अगर करना है तो, स्पेशली विपुल शर्मा को, क्योंकि विपुल शर्मा के साथ में एक एडवांटेज ये आता है कि बैटिंग भी कर लेता है और रन भी बना सकता है। उसके बाद में अगर हम बात करें यहाँ से पंकज राव है, 22 मैच में 21 विकेट, चतुरंगा डी सिल्वा और अमित वर्मा को यहाँ से शामिल किया गया। अमित वर्मा 42 मैचेस में 747 रन है, 36 wicket. Chaturanga D Silva left hand bat left arm orthodox, 94 match 1219 run 108 wicket निकाले हुए, एक्सपीरियंस काफ़ी इनको टी ट्वेंटीज़ खेलने का। तो ये तो है सदर्न सुपरस्टार्स की तरफ से। अभी तक इनके ना मैचेस हो चुके हैं भाई एक, वही एक मैच ये हार गए थे जिसमें कि अर्बनाइजर को इन्होंने ऑल आउट किया था 156 पर। बॉलिंग इनकी अच्छी रही थी, हालांकि कुछ गलत डिसीजन जो इनके फेवर में गए थे, जैसे कि रहना बॉल पिचिंग आउटसाइड ले गए, वो भी इतनी ज़्यादा एम्पायर ने स्टिल आउट दे दिया था, पता नहीं क्या एम्पायरिंग हो रही थी, बट ठीक है। तो यहाँ से ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर को मैच हुआ था, अर्बनाइजर 156 पर आउट हुई, सदर्न सुपरस्टार्स यहाँ से 143 पर ऑल आउट हो गए 19.2 ओवर्स में ही। मुनावीरा ने उस मैच में चौंतीस बनाए थे, गोस्वामी ने उस मैच में 18 बनाए, मानविंदर बिस्ला था 18, और बाकी और जितने भी बैटर थे सब फ्लॉप हुए थे, सबके रन 18 से नीचे ही थे फिर उस केस में। और विकेट भाई इनके सारे बॉलर्स ने लिए थे, पांच बॉलर यूज़ किए टीम ने और पांचों ने विकेट्स निकाले। अब्दुल रजाक, लकमल के दो विकेट थे, हसन के चार विकेट थे, पवन नेगी का एक ही विकेट था, पवन नेगी कुटाई बड़ी तबीयत से की थी। और उसके बाद में मुनावीरा एक विकेट के साथ में चार ओवर में, ठीक है। तो मुनावीरा देखो पूरे चार ओवर कराए थे, आज भी आपको कराता हुआ दिख जाएगा मोस्ट प्रोबेबली, अगर ये किसी सिक्स बॉलर को ऐड नहीं करते हैं तो। तो ये है सदर्न सुपरस्टार की तरफ से प्लेइंग इलेवन। अब अगर बात करें भाई दूसरी टीम जो हमारी रही कौन सी, इंडियन कैपिटल्स, ठीक है। इनकी तरफ जब हम देखते हैं तो आपको गौतम गंभीर हाशिम आमला ओपन करते हुए दिखते हैं। अब गौतम गंभीर एक मैच बहुत अच्छा किया, दूसरे मैच पहली बॉल पर आउट हो गया। हाशिम आमला दोनों ही मैच में अब तक फ्लॉप रहे। सबसे पहले चलो मैं आपको स्कोर ही दिखा देता हूँ कि भाई इनके जो पिछले मैच के दोनों मैचेस है ना उसमें क्या इन्होंने किया है, उसके बाद में ज़रा देखते हैं प्लेयर कैसे हैं। फिर तेईस नवंबर को उनका मैच हुआ था अर्बन यहाँ से यस अर्बनाइजर ने 189 बनाए थे और ये तीन रन से हार गए थे उस मैच को, 186 बनाए, जिसमें केविन पीटरसन अकेला था जिसने 77 बनाए एज एन इम्पैक्ट प्लेयर आते हुए। रोहन पावेल सॉरी रिकार्डो पावेल ने, रोमन पावेल ने, रिकार्डो पावेल ने 26 बनाए थे, एशले नर्स के 41 थे, उड़ाना के दो विकेट, थेरन का एक विकेट, मुनाफ पटेल एक विकेट और यहाँ से अपन्ना का एक विकेट था। उसके पहले इनका मैच हुआ था एटीन ऑफ नवंबर को, ठीक है, जो सीजन ओपनर था इन्हीं का था। इंडियन कैपिटल्स ने 228 एक अच्छा खासा टोटल बनाया था, बट यहाँ से भीलवाड़ा किंग्स की तरफ से जो इरफान पठान थे उन्होंने उन्नीस बॉल में सिक्सटी फाइव मार दिए, जिस वजह से फिर ये हार भी गए। उस मैच में क्या था, गंभीर ने 63 बनाए, एडवर्ड्स के 59 आए थे, डंक ने उस मैच में 37 बनाए। कोई कॉमन प्लेयर ही नहीं है, जो पहले में चला दूसरे में सब फ्लॉप हो गए थे मैच में। <laughs> इस तरीके की बैटिंग रही थी। बट हाँ, एशले नर्स भाई कमाल किया था, चौंतीस इन्होंने इस मैच में बनाए, थेरन के दो विकेट, उड़ाना के तीन विकेट और प्रवीण तांबे का एक विकेट था। तो बॉलर तो एज यूजुअल बोल सकते हो कि उड़ाना हुआ यहाँ से, थेरन हुआ, इन्होंने भाई ठीक ठाक बॉलिंग की, विकेट निकाले, स्पिनर का भी एक विकेट आ गया था, एशले नर्स एक कॉमन रहा था, बाकी तो दोनों मैच में कोई कॉमन नहीं है रन बनाने में। बट हाँ, ओवरऑल जो बैटिंग है वो काफ़ी सही है इंडियन कैपिटल्स की, मतलब ऐसा है कि भाई ये 200 से ऊपर बड़ी ईजिली ले जा सकते हैं टारगेट को अगर ये पहले बैट करते हैं तो। गंभीर हाशिम आमला है, हाशिम आमला टी ट्वेंटीज़ के हिसाब से उतना कुछ खास लगता नहीं है वैसे। 119 मैच में बत्तीस सौ से ऊपर रन है, 123 का स्ट्राइक रेट है, बट वही है हाशिम आमला थोड़ा रुक कर खेलता है, वो क्लास देखने को मिल सकती है इनकी तरफ से, कोई बहुत ज़्यादा हार्ड हिटिंग तो थोड़ी सी मुश्किल है। गंभीर वही है अपना भाई बस खेलेगा छक्के वक्के मारते हुए। 209 मैच में चौवन सौ रन से इनके, 120 का स्ट्राइक रेट है। स्ट्राइक रेट टी ट्वेंटीज़ में थोड़ा कम है, बट अभी के हिसाब से बैटिंग करता है गंभीर। और देख भी लिया था पहले मैच में जब रन्स बनाए थे उन्होंने 35 बॉल में 65, सिक्सटी प्लस रन्स बना दिए थे और अच्छे शॉट्स लगाए थे, तो बिल्कुल आज के लिए भी टीम में रहने चाहिए। कैप्टन वाइस कैप्टन भी बनते हैं। और पिछले मैच में पहली बॉल पे आउट हुआ था, बट हाँ बिल्कुल यार बनता है, कोई ज़्यादा दिक्कत तो है नहीं। उसके बाद में यहाँ से कर्क एडवर्ड्स है, स्ट्राइक रेट थोड़ा सा कम देखने को मिल रहा है, बट मैं ये मानना पड़ेगा कि कर्क एडवर्ड्स ना अब जिस तरीके का ये जो रिकॉर्ड आप देख रहे हो ना, इससे बिल्कुल अलग खेला था, इससे बिल्कुल ही अलग खेलता हुआ दिखा भाई पहले मैच में ज़बरदस्त खेला था। तो अगर जीएल टीम्स में इवन एसएल टीम में अगर कर्क एडवर्ड्स को ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी Kevin Pietersen as an impact player आएगा या फिर सीधा बैटिंग फर्स्ट होती है तो टीम में देखने को मिल जाएगा, अगर बैटिंग सेकंड होती है तो इंपैक्ट प्लेयर आ सकता है। तो बिल्कुल केविन पीटरसन भी आज के लिए कहीं ना कहीं वो सेफ चॉइस है और एज अ सी के लिए भी ठीक है, तो बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। वन थर्टी फाइव स्ट्राइक रेट बताने की जरूरत ही नहीं है, पीटरसन कैसी हिटिंग करता है। बेन डंक है, ये भी अच्छी खासी देखो हिटिंग कर लेता है भाई। 154 मैच में 3437 रन्स है। विकेट कीपर ऑप्शन में आज आपके पास में रहने वाला है। विकेट कीपर में दो ऑप्शन रहेंगे, या तो डंक को ले लो या फिर आप थरंगा को ले लो, ठीक है। दो ऑप्शन है, दोनों में से कोई भी एक, और दोनों ठीक है अभी के लिए, दोनों लेने हो तो दोनों को भी रख सकते हो। उसके बाद में यहाँ से आपके रिकार्डो पावेल रहता है, पाँच मैच में बारह रन है, 92.30 का स्ट्राइक रेट है। उसके बाद में एशले नर्स है, 71 मैच में रन तो भाई 630 बना है, बट अभी तो ऐसी बैटिंग कर रहा है जैसे एक प्रॉपर बैटर ही खेल रहा हूँ।
बाकी विकेट्स भी इनके नाम 69 ऑफ ब्रेक बॉलिंग करता है, लेफ्ट हैंड बैटर्स के अगेंस्ट में बिल्कुल नर्स आपको बॉलिंग करता हुआ नजर आएगा। विकेट लेने वाली बॉलिंग अभी तक तो देखने को नहीं मिली है, but as an allrounder Nurse काफ़ी सही है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, तो एज अ सीवीसी ऑप्शन भी आपके पास में ज़रूर बनता है। उसके बाद में रस्टी थेरन है, अच्छे खासे विकेट भाई दो मैच में भी निकाले हैं और ओवरऑल भी आपको इनके विकेट्स काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं, 110 में 123। उड़ाना है सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर अभी तक इस सीजन में, दोनों मैच में कुल मिलाकर 5 से 6 विकेट उड़ाना ने निकाले, तो बिल्कुल भाई मस्ट पिक तो बनता ही है। ओवरऑल भी अच्छा ही है, 169 मैच में 183 विकेट्स है और उड़ाना उनमें से नहीं है जिनकी बहुत ज़्यादा एज हो गई है। उड़ाना ने अर्ली रिटायरमेंट ले लिया, तो इस वजह से उड़ाना भाई आई थिंक 30 से 35 के बीच में है, 32-33 का ही है शायद उड़ाना। यहाँ से तो भाई वो कोई उड़ाना के ना बॉलिंग में से कोई रंग नहीं गया, यहाँ से अच्छी बॉलिंग अभी भी कर रहा है, अच्छी पेस के साथ में डालता है, कोई पेस भी कम नहीं हुई है, तो वही है उड़ाना का, ठीक है। वो एक यहाँ से एडवांटेज रहता है इन प्लेयर्स के पास में जो भी अर्ली रिटायरमेंट लेके अभी लीजेंड्स लीग में खेल रहे हैं। बाकी प्रवीण तांबे 64 मैच में 70 विकेट, बॉलर अच्छा है ये भी, हैट्रिक भी निकाली हुई अगर आपको याद हो आईपीएल में। बाकी जीएल की टीम में सीवीसी आप कर सकते हो क्योंकि नहीं पता हुआ तांबे कब यहाँ से 3 से 4 विकेट निकाल जाएगा, तो जीएल की टीम में ज़रूर ट्राई कर लेना। स्मॉल लीग में थोड़ा सा रिस्की है बट हाँ जा सकते हो आप इसके साथ में। अब पिच में क्या है, स्पिन नहीं है तो वो सबसे बड़ी दिक्कत है। बाकी एट लास्ट आपको यहाँ से अपन्ना देखने को मिलता है जिन्होंने 24 मैच में निकाल रखे हैं 21 विकेट और पिछले मैच में एक निकाला था, उससे पहले नहीं था। एंड बाकी अगर हम इनके बेंच की बात करें तो ज़्यादा बड़ी बेंच नहीं है इनकी। मुनाफ पटेल है 98 मैच में 100 विकेट है, ये हो जाता है आपके पास में 12वां खिलाड़ी एज एन इंपैक्ट प्लेयर मानो या जो भी आप मानते हो, ठीक है। बॉलिंग पहले करते हो तो टीम में ही दिखेगा, अगर बैटिंग पहले करती है टीम तो उस केस में मुनाफ पटेल शायद आपको एज एन इंपैक्ट प्लेयर आता हुआ दिख जाए, तो वो चीज़ रहने वाली है, तो ये रहेंगे। बाकी उसके बाद में मोर्ने वान विक है, ये भी एक सही हिटर है। इसका ना फ्रेंचाइजी क्रिकेट में स्ट्राइक रेट थोड़ा सा कम है, बट जब ये इंटरनेशनल में खेलता था 135 या 137 का स्ट्राइक रेट है, 135 या 137 का, तो एक अच्छा है हिटर। तो अगर आता है ओपन करने, वैसे चांस कम है मोर्ने वान विक के खेलने के, बट इन केस अगर आता है ओपन करने तो भाई सी वी सी चॉइस आपके पास में बिल्कुल ये बनकर आता है। बाकी भरत चिपली 28 मैच में 453 रन से 117 का स्ट्राइक रेट। गणे गणनेश्वर राव है 21 मैच में 429 रन है, एक विकेट है। फिडल एडवर्ड्स 91 मैच में 92 विकेट्स के साथ में। दिलहारा फर्नांडो बहुत बढ़िया बॉलिंग रही है टी ट्वेंटीज़ की जब भी बात आती है दिलहारा फर्नांडो की, राइट आर्म मीडियम 36 मैच में 56 विकेट है। अगर टीम में आता है तो आई थिंक सो के मस्ट पिक भाई अपनी टीम के लिए बनता है। फिर आप किसी बॉलर को ड्रॉप करके risk low, but I think Dilhara Fernando फिर टीम में होना चाहिए। उसके बाद में यहाँ से ईश्वर पांडे है, सिक्सटी नाइन मैच में 68 विकेट इनके भी है, 21.64 डिसेंट बॉलर है, पहले सी एस के से भी खेलता था, बाकी डोमेस्टिक में बात नहीं कर रहा हूँ, बट हाँ सी एस के से खेलता था ये। और उसके बाद में हामिश बेनेट है 74 मैच में 68 विकेट्स के साथ में, 21 का ही स्ट्राइक रेट इसका है। और बॉलिंग स्ट्राइक रेट जिसको अभी तक समझ में नहीं आया वो ये है कि भाई ऑन एन एवरेज बॉलर कितनी बॉल में विकेट निकालता है, उसका एक विकेट कितनी बॉल में आता है टी ट्वेंटीज़ में।
तो यह है इंडियन कैपिटल्स की तरफ से देखो पूरी कहानी, स्कोर्स आपने देख लिए। अब आ जाते हैं सीधा अपनी टीम के ऊपर। ठीक है भाई, इतना सब कुछ समझने के बाद में बैटर अच्छे हैं, बॉलर अच्छे हैं, कौन सा सही है, पर टीम क्या बनती है। देखो टीम में मैंने लिया है थरंगा को अभी के लिए, बाकी चाहो तो भाई डंक आपके पास में एक अनदर ऑप्शन यहाँ से बिल्कुल बन के आता है। एक है जो थोड़ा सा संभल कर खेलता है, बेन डंक है जो भाई सीधा हिटिंग करने जाएगा, ठीक है, वो रन बनाने को देखेगा आते ही। बाकी बैटर सेक्शन मैंने रोज टेलर को रखा है, पीटरसन है, कर्क एडवर्ड्स है, गंभीर है। चाहो तो एडवर्ड्स की जगह पर किसी और के साथ में भी आप जा सकते हो, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। या फिर अगर एडवर्ड्स की जगह पर भी बेन डंक लेना चाहो तो भी आपके पास में एक ऑप्शन है। दिलशान मुनावीरा इसीलिए कैप्टन भी किया है। एशले नर्स है, अगर सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन जाना है ना तो मुनावीरा और नर्स से ज़्यादा बेहतर सीवीसी आज के लिए कोई बनता नहीं है। दोनों ही ऑलराउंडर, दोनों अभी के लिए रन भी बना रहे हैं और साथ साथ नर्स की तरह से विकेट तो नहीं है बट ठीक है, पॉइंट्स तो आपको देखने को मिले ही हैं। बाकी उसके बाद में रस्टी थेरन हो गए, इसुरु उडाना, दो भाई अपने जो मेन बॉलर्स थे, और उसके बाद में हामिद हसन और यहाँ से सुरंगा लकमल। तो ये टीम है। कैप्टन किया मैंने मुनावीरा को, वाइस कैप्टन में थोड़ा रिस्क लेकर गंभीर के साथ में गया हूँ। बाकी जाना चाहो तो आप सेफ यहाँ से नर्स के साथ में भी जा सकते हो एज अ वाइस कैप्टन के लिए। तो ये जाती है टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो फटाफट से वो भी कर लो, एंड Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन कर लेना बाकी सब अपडेट्स के लिए। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।